उत्तर प्रदिश की जिला मुरादाबाद में सापताहिक प्रावधानिक लॉकडाउन जो शनिवार और रहिवार रहता है उसमें भी लोग बिना रोक टोक के दो पहिया और चार पहिया वहान चलाते दिखे लॉकडाउन होने के बाद भी उत्तर प्रदेश सरकार ने खंड सिक्षा अधिकारी यानि B.E.O. पद के लिए भी परिक्षा कराई मुरादाबाद के अलग-अलग विद्यालेों में यह परिक्षा कराई गई इन कॉलिज के गेटों पर लंबी-लंबी लाइने भी देखने को मिली इन लाइनों में ना तो परिक्षार्थियों ने सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखा ना ही किसी भी परिक्षार्थी को सैनिटाइज किया गया ऐसे वक्त में अगर कोई भी कोरोना वायरस संक्रमित व्यक्ती होता तो आप समझ सकते हैं किया कितना बड़ा संक्रमण विस्पोर्ट हो सकता है उत्रपदेश सरकार कोरोना वायरस से बचाओ के बड़े-बड़े दावे तो कर रही है लेकिन इस तरीके से लॉकडाउन में भी सोशल डिस्टेंसिंग और बचाओ के अननियमों की धज्जिया उड़ाई जा रही है बिड़बाल को बढ़ावा दिया जा रहा है जिससे कोरोना वायरस के मरीज बढ़ने लाजमी है